जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है राकेश। तो आजकल आपने देखा होगा कि चाइनीज़ प्रोडक्ट को बाय ना करने के लिए, मतलब बाय कोड चाइनीज़ प्रोडक्ट या डोंट बाय चाइनीज़ प्रोडक्ट का हैशटैग चल रहा है, काफ़ी ज़्यादा आप लोग कह रहे हैं और ये अच्छी बात है, मतलब जितना पॉसिबल हो करना चाहिए, लेकिन ऐसा भी नहीं कि 100% करना इतना आसान है या जो भी है। मैंने सारा कुछ इससे पहले बात किया हुआ अलग से वीडियो में और क्यू एन ए में भी बात किया था मैंने स्मार्टफोन के साथ क्या कंडीशन है। और इस कंडीशन में आप में से ना काफ़ी सारे लोग कमेंट करते हैं कि हम लोग ना ऐसे सैमसंग के फ़ोन को क्यों नहीं रिकमेंड करते, जबकि सैमसंग क्या है मैन्युफैक्चर्ड इन इंडिया स्मार्टफोन बनाता है। हालांकि ये भी मतलब इंडिया का ब्रांड नहीं है बट चाइना का नहीं है। बट प्रॉब्लम क्या है, क्या सिर्फ इतना सा लॉजिक काफ़ी है हमारे लिए, मतलब एक रिव्यूअर के लिए ये बताना कि हाँ इस फ़ोन को बाय कर लो या इस फ़ोन को मत बाय करो, या ये मैन्युफैक्चर्ड इन इंडिया है या फिर ये मैन्युफैक्चर्ड इन चाइना या मेड इन चाइना है। हम किसी के साथ बायस्ड नहीं हो सकते, मतलब ये तो झूठ बात है, बहुत सारे लोग हो जाते हैं, गलत बोल दिया। तो इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ सैमसंग के फ़ोन को रिकमेंड करना काफ़ी इजी है, आसानी से किया जा सकता है, बट कुछ ऐसी बातें हैं जिसकी वजह से सैमसंग के फ़ोन को रिकमेंड कर ही नहीं पाते हम लोग, वो सारी बातें करते हैं। और thanks to our sponsored Wondershare UniConverter. Actually ये ना सच में मुझे काफ़ी काम की लगी। तो ये काफ़ी सिंपल टू यूज़ है और यहाँ पर क्या कर सकते हैं आप, अलग अलग फॉर्मेट में बहुत सारे फॉर्मेट दे रखे हैं, वीडियो को कन्वर्ट कर सकते हैं, वीडियो को एडिट कर सकते हैं, कट कर सकते हैं, उसको क्रॉप कर सकते हैं, अलग अलग तरीके से आप ना फिल्टर अप्लाई कर सकते हैं, लाइक एक एडिटिंग की तरह काम आता है। साथ में ऑडियो को भी अलग अलग फॉर्मेट में कन्वर्ट करने का ऑप्शन मिलता है। और अगर आपको वीडियो डाउनलोड करना है तो यूआरएल को क्या करना है, सिंपली यहाँ लाके पेस्ट करना है। सीडी डीवीडी को बर्न करने का ऑप्शन मिलता है, इमेज को कन्वर्ट कर सकते हैं, जीआईएफ फाइल क्रिएट कर सकते हैं। तो ये दिखने में काफ़ी सिंपल सा सॉफ्टवेयर लगता है, लेकिन ये ना काफ़ी सिंपल तरीके से ही आपको ना बहुत सारे फॉर्मेट देता है। आप देख सकते हैं कितने सारे अलग अलग ऑप्शन मिलते हैं। तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आपको सॉफ्टवेयर का लिंक दिया हुआ है, चेक जरूर करना। और वीडियो अगर पसंद आएगी तो Subscribe जरूर करना, ये रिक्वेस्ट को पूरा करना आपका काम है। सबसे पहले वो पॉइंट बताता हूँ जिसकी वजह से रिकमेंड करना बड़ा आसान होता है सैमसंग के फ़ोन को। काफ़ी सारे लोगों को ये लगता है कि सैमसंग के फ़ोन पे हम ज़्यादा ट्रस्ट कर सकते हैं, ज़्यादा सिक्योर होते हैं। मैं इस बात से पूरी तरीके से एग्री करता हूँ और इसके कई रीज़न है। इनमें से एक क्या है कि सैमसंग एक नोक सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है और ये एक सॉफ्टवेयर प्लस हार्डवेयर का कॉम्बिनेशन है, ऐसा नहीं कि सिर्फ ऐसी टशन मारने के लिए दे दिया हो। और मैं आपको बताता हूँ, जस्ट इमेजिन आप एक बिजनेसमैन है, मतलब इमेजिन करना है, और अभी आपको अपना बिजनेस ईमेल को भी मैनेज करना, पर्सनल अकाउंट को भी मैनेज करना, इस तरीके से आपकी पर्सनल कुछ डॉक्यूमेंट है या बहुत सारी चीज़ें इनको मैनेज करना एक फ़ोन के साथ। ये फैसिलिटी देता है सैमसंग नोक सिक्योरिटी। और फ़ोन में कर सकते हैं बहुत आसानी से, कई तरीके आते हैं, कई सॉफ्टवेयर आते हैं, बट सैमसंग के साथ ये नोक सिक्योरिटी क्या है, ये ज़्यादा सिक्योर है। और अगर आपको नोक सिक्योरिटी पे ज़्यादा डिटेल चाहिए तो मैंने पहले से एक वीडियो में बताया हुआ है, उसको आप देखेंगे तो उस वीडियो पे व्यूज़ भी बढ़ेगा और आपको नॉलेज भी मिलेगी। तो अगर ऐसी कुछ रिक्वायरमेंट है, डायरेक्ट रिकमेंड किया जा सकता है, ईजी है।
और सेकंड अगर हम लोग बात करें फ्लैगशिप फ़ोन की, तो सैमसंग के फ़ोन एंड्रॉयड की कंडीशन में बात कर रहा हूँ, चाहे वो डिस्प्ले की बात हो, चाहे वो प्रीमियम रेंज होता है ये, तो यहाँ पे सैमसंग ने काफ़ी अच्छा काम किया हुआ है और करता है। I know अभी आप सोच रहे होंगे वन प्लस, तो वन प्लस भी बिल्कुल रिकमेंड किया जा सकता है, बट हाँ कुछ चीज़ें अभी माननी पड़ेगी प्रीमियम फ्लैगशिप के कंपैरिजन में। लाइक सर्विस सेंटर पे इनको अभी काम करने की ज़रूरत है, लाइक इनको अभी कैमरा पे थोड़ा और काम करने की ज़रूरत है। तो कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो सैमसंग के साथ प्लस पॉइंट तो है, बट बिल्कुल आप वन प्लस का फ़ोन कंसिडर कर सकते हैं। और तीसरा बड़ा छोटा सा लेकिन बहुत ही ज़्यादा काम का जो सारे फ़ोन से इसको यूनिक बनाता है, वो है सैमसंग पे। और मिड रेंज की बात करें तो ऐसे कम प्राइस में फ़ोन देने के चक्कर में उल्टे सीधे ब्लोटवेयर डालना, फिर ब्राउज़र में आजकल ऐसे थोड़े दिन में कुछ भी घोषित हो जाएगा ये। अगर इसको सही नहीं किया गया तो अगर आपके घर तो अगर आपका फ़ोन एकदम पर्सनल नहीं है, मतलब आप अपने घर में कोई छोटा बच्चा है वो यूज़ करता है या किसी को दे देते हैं, वो तो कोई भी ब्राउज़र ओपन कर सकता है ना। तो इस कंडीशन में वन you आई आपको ऐसी कुछ उल्टे सीधे काम नहीं करता, आपको साफ़ सुथरा मिलता है, गंदगी नहीं मिलेगी। तो ये एक अच्छी यू आई की लिस्ट में आता है। सिक्योरिटी अपडेट भी सैमसंग काफ़ी टाइम टू टाइम देने की कोशिश करता है, ये एक पॉइंट है। डिस्प्ले में अगर आप नोटिस करेंगे तो फ्लैगशिप का डिस्प्ले नो डाउट काफ़ी बेटर तो देता ही है, लेकिन मिड रेंज में मैंने नोटिस किया कि इनके फ़ोन की जो शार्पनेस है, इन्हीं से बाकी लोग भी डिस्प्ले लेते हैं, बट यहाँ पे फ़र्क मिलता है देखने में। सैमसंग के फ़ोन में जो डिस्प्ले की शार्पनेस है वो थोड़ी बेटर देखने को मिलती है मुझे। तो इन सारी बातों से बहुत ही ईजिली हम रिकमेंड कर सकते हैं। बट प्रॉब्लम आ कहाँ रही है? प्रॉब्लम है मिड रेंज वाले फ़ोन में, मिड रेंज सेक्शन में, जिसको सबसे ज़्यादा पॉपट बनाने वाला सेक्शन भी बोला जाता है। और मजाक की बात नहीं, लेकिन इस रेंज में काफ़ी अच्छे फ़ोन भी आ चुके हैं, मतलब बहुत कुछ आप स्मार्टफोन में मिलता है आपको। आप सैमसंग मिड रेंज में दिक्कत क्या है, मैं थोड़ा एक्सप्लेन करने के लिए, ये है मेरे पास A51। इस फ़ोन की बात करें डिस्प्ले काफ़ी अच्छा है, सैमसंग नोक सिक्योरिटी यहाँ भी मिलती है, वन you आई इसमें भी मिलता है, पंच होल इसका काफ़ी अट्रैक्टिव है। बैक में पॉलीकार्बोनेट है, लेकिन जो मिड रेंज में ग्लास बैक वाले आते हैं ना, ऐसा नहीं कि उनसे चीप लगता है, बिल्कुल वैसा ही प्रीमियम लगता है। और मिड रेंज में जो ग्लास बैक आते हैं ना, उसमें भी क्वालिटी का फ़र्क होता है, ऐसा नहीं कि जो ग्लास बैक मतलब वो उतना ही प्रीमियम होगा जितने सभी में मिलते हैं। वैसे ही प्लास्टिक बैग के साथ भी दिक्कत है, जैसे ए सीरीज़ में तो प्रीमियम वाला लगा दिया यहाँ पे, और एम सीरीज़ में चीप वाला लगा दिया, थोड़ा सस्ते क्वालिटी का फ़ोन को सस्ता बनाने के लिए। इवन कई फ़ोन में तो फ्रेम ही नहीं लगाया हुआ है, मतलब पीछे से ही क्या कर दिया, ये जो प्लास्टिक बॉडी है ना इसको पूरा मोड़ दिया है, तो फ्रेम ही गायब कर दिया है, तो इसको कहते हैं मतलब चीप क्वालिटी। लेकिन इसका जो बैक है ना वो प्रीमियम लगता है। लेकिन इस फ़ोन का जो प्राइस है वो है पच्चीस हज़ार रुपये। अभी जीएसटी वगैरह के बाद प्राइस थोड़ा बहुत जो भी हुआ होगा वो, लेकिन पच्चीस हज़ार के आसपास इसका प्राइस है। तो पच्चीस हज़ार में यहाँ पे जो प्रोसेसर मिलता है वो मिलता है एक्सिनोस 9611। और प्रोसेसर से रिलेटेड मुझसे क्यू एन ए में क्वेश्चन किया गया था तो मैंने ये जवाब दिया था। Exynos 9611 not better processor when we compare to G90T 730 730G। क्या सिर्फ इससे गेमिंग पर फर्क पड़ता है या फिर मल्टीटास्किंग पर भी? भाई पावरफुल प्रोसेसर से ना सभी मेन पॉइंट पर फर्क पड़ता है, लाइक बेटर इमेज प्रोसेसिंग कर सकता है पावरफुल प्रोसेसर।
Better multitasking, better gaming, better SoC support करता है। तो ये सारी चीज़ें एक प्रोसेसर पर डिपेंड करती हैं। तो मैं अपने चैनल पे ना ऐसे जो ये स्पेसिफिकेशन नंबर गेम है ना वो नहीं खेलता और मैं बहुत ज़्यादा इस पर विश्वास भी नहीं करता, क्योंकि हम उनमें से नहीं जो मोटोरोला एज प्लस की अनबॉक्सिंग करते हैं उसके बाद उसको उसके कॉम्पिटिटर से कंपेयर कर देते हैं, उल्टे सीधे स्पेसिफिकेशन नंबर पर बेस्ड है वो। अब आप सोचो कि दिक्कत क्या है, क्योंकि जाहिर सी बात है किसी भी फ़ोन में सारी चीज़ें बेस्ट तो नहीं दी जा सकती, तो इसका प्रोसेसर बेस्ट नहीं दिया तो क्या दिक्कत है। एक्सिनोस के प्रोसेसर के साथ क्या अगर आप गेमिंग करते हैं, मतलब थोड़ा अच्छी गेमिंग करते हैं या ज़्यादा देर गेमिंग करते हैं, प्रो टाइप प्लेयर है, तो होगा क्या, आ, मतलब एक्सिनोस के प्रोसेसर के साथ क्या हीटिंग कंडीशन ज़्यादा जल्दी देखने को मिलती है, और जहां फ़ोन गर्म हुआ तो इसको गर्मी लगेगी तो थर्मल थ्रोटलिंग होती है, जिसकी वजह से क्या होता है फ़ोन का टेम्परेचर मेंटेन करने की कोशिश में आपको जो गेमिंग है उसमें लैग देखने को मिलेगा, फ्रेम ड्रॉप देखने को मिलेगा, या फिर कोई ऐसे बहुत ज़्यादा हैवी काम करते हैं इस फ़ोन में तो वहाँ भी आपको ये चीज़ें देखने को नोटिस होंगी प्रोसेसर की वजह से। अभी आप सोचोगे हम गेमिंग नहीं करते तो प्रॉब्लम कहाँ है, मैं बताता हूँ। जो हमारी टेक वीडियो देखते हैं नॉर्मली क्या है, आपकी उम्र जो होगी ना I am sure 22 साल से कम या 25 साल से कम होगी ज़्यादातर व्यूअर्स की, और इस उम्र में मतलब गेम तो खेलना ही होता है लोगों ने, और आजकल कुछ ज़्यादा ही खेल रहे हैं। और अगर कैमरे की बात करें, 51 का कैमरा मैंने कई फ़ोन के साथ कंपेयर किया हुआ है, कैमरा अच्छा है, ऐसी कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, बट पच्चीस हज़ार रुपये दे के ऐसे कुछ आपको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कैमरा भी नहीं मिलता, ये भी फैक्ट है। तो रेट को बैलेंस करने के लिए फिर आता है एम सीरीज, और एम सीरीज आया तो कम प्राइस भी लाया, काफ़ी सारे फीचर्स के साथ कॉम्प्रोमाइज कर दिया। और सबसे बड़ी कमी तो यही है कि ये स्नैपड्रैगन प्रोसेसर के साथ फ़ोन ही नहीं देते। कुछ फ़ोन है जैसे Galaxy A71 है, एटलीस्ट इनको ऑप्शन तो देने चाहिए ना, मतलब आप मिड रेंज में भी क्या करो, स्नैपड्रैगन के साथ फ़ोन ले आओ, एक्सिनोस के साथ भी ले आओ, ताकि जिसको जो अच्छा लगे। और आप लोग सीधा कमेंट करके पूछते हो बीस हज़ार में बेस्ट फ़ोन बताओ, पंद्रह हज़ार में बेस्ट फ़ोन बताओ, दस हज़ार में बेस्ट फ़ोन बताओ, लेकिन मुझे कैसे पता या किसी रिकमेंड करने वाले को कैसे पता कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, क्योंकि किसी फ़ोन को ऐसे बनाया नहीं जाता कि वो सारी रिक्वायरमेंट पूरी कर सके। और यही रीज़न है जिसकी वजह से मैं Xiaomi के फ़ोन भी रिकमेंड करता हूँ, Realme के फ़ोन भी रिकमेंड करता हूँ, और Samsung के फ़ोन भी रिकमेंड करता हूँ, Nokia भी रिकमेंड किया हुआ मैंने। अभी मैं फ़ोन खुद खरीदता हूँ तो ऐसे तो नहीं है कि सबका Review कर दूंगा, बट मैं सभी ब्रांड को रिकमेंड करता हूँ अगर मुझे पता लग जाता है क्या आपकी ज़रूरत है। और यही है मेन वजह Samsung के फ़ोन को रिकमेंड करना भी आसान है और नहीं करना भी आसान है। बाकी आप बताओ आपका फेवरेट ब्रांड कौन सा है, और नए हैं चैनल पर Subscribe जरूर करना। मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में।